So hey guys, welcome back to our YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं ssc stenographer 2023 के कुछ डाउट्स क्लियर। तो इसके अलावा भी अगर आपके पास कुछ डाउट रहता है या कुछ क्वेश्चन रहता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं या फिर हमारा telegram group ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले जो आपका डाउट रहता है और जो सबसे पहले इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, तो वो आपकी नोटिफिकेशन है। आप लोगों को पता ही होगा कि एग्ज़ाम डेट जो है वो अनाउंस कर दी है एसएससी ने। आप लोगों का 12 और 13 अक्टूबर जो है वो एग्ज़ाम का बताया जा रहा है। इसके रिगार्डिंग आप लोगों को अगर फुल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग जाकर साइट से देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, शॉर्ट हैंड और रिटन मैनेज कैसे करें, ये एक बहुत मेजर प्रॉब्लम होती है कि शॉर्ट हैंड में अगर आप सीख रहे हैं तो वहाँ पर आपको इतना ज़्यादा कंपटीशन रहेगा, इतना ज़्यादा आपको होमवर्क मिलेगा, इतना ज़्यादा आपके पास वर्क पेंडिंग हो जाएगा कि आप रिटन की प्रैक्टिस नहीं कर सकते। और अगर करेंगे भी तो आपको फुल डे आपके लिए फ्री चाहिए, आप कुछ भी और काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो उस हिसाब में क्या करना है आपको, अगर आपको आपकी लर्निंग ख़त्म हो गई है तो आप क्या करें, शॉर्ट हैंड से कुछ टाइम के लिए गैप ले लें, ठीक है। कि अगर आपकी लर्निंग ख़त्म है, आप डिक्टेशन कर रहे हैं और आपको लगता है कि आपकी एटलीस्ट 20-30 तक की भी अगर स्पीड है तो आप डिक्टेशन से, अपने लर्निंग से, शॉर्ट हैंड से गैप ले लें और अपना रिटर्न पे ध्यान दें, क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं बचा है अभी, जितने भी टाइम पड़ा है उसमें आप लोग अपना रिटर्न कवर करें, जितना हो सकता है उसी पर ध्यान दें। अगर दिन रात भी पढ़ना है तो वो आप रिटर्न ही पढ़ें, उससे क्या होगा, देखिए आपका रिटर्न क्लियर होगा, उसके बाद ही आपका स्किल होगा। और सेकेंड पॉइंट क्या है कि जो शॉर्ट हैंड है वो आपको स्किल के लिए आपको 2 महीने दिए जाएंगे जब आपका रिटर्न क्लियर होगा, तो उस समय आपके पास वो सफिशिएंट टाइम रहता है। आप अपने स्किल पर ध्यान दीजिए और दिन रात करके 2 महीने में आप लोग अपनी स्पीड जो है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं, ठीक है। और जो लोग अभी सीख रहे हैं, अभी लर्निंग में ही हैं, वो लोग कैसे करें, तो उन लोगों के लिए थोड़ा सा टफ होने वाला है, क्योंकि उनको क्या करना है, अब आपको अगर आपको जैसे 5 बार लिखने के लिए दिया है या फिर 10 बार लिखने के लिए दिया है, क्योंकि जब हम लर्निंग में होते हैं तो हमें इसी तरीके से होमवर्क मिलता है। तो आपको क्या करना है, अगर आप 5 बार लिख रहे हैं, 10 बार लिख रहे हैं, तो वहाँ पर आप अपने मैम से, सर से बात करके, टीचर से बोल सकते हैं कि मुझे टाइम इतना मैनेज नहीं हो पा रहा है, तो आप मुझे थोड़ा सा कम होमवर्क दीजिए, तो उसके हिसाब से आप देख सकते हैं। और दूसरी चीज़ क्या है, आप लोग अगर 2 बार भी उसको लिख रहे हैं तो इतने अच्छे से लिखिए कि आपको उसकी दोबारा प्रैक्टिस ना करनी पड़े। और उसके लिए एक और पॉइंट आप नोट कर लें कि आपको थोड़े टाइम बाद वही चीज़ आपको दोबारा से रिपीट करनी है ताकि वो आपके ध्यान से ना निकल जाए। ओके, तो आप ऐसे मैनेज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, आपका पैटर्न चेंज हो गया एग्जाम का, ये भी सुनने में आया, और सिलेबस ये भी चेंज हो गया, ये भी सुनने में आया, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब गलत है। आपका सिलेबस चेंज नहीं हुआ, आपका सिर्फ पैटर्न चेंज हुआ। और पैटर्न चेंज होने का मतलब ये नहीं होता कि जैसा पेपर पहले आया था वैसा नहीं आएगा।
आपका पेपर जो है वो बिल्कुल पहले जैसा ही आने वाला है, बस उसमें जो क्वेश्चन है वो आगे पीछे आने वाले हैं। यानी कि आपको जैसा देखा भी होगा आपने, जैसे कुछ पेपर होते हैं, जैसे हम स्कूल का ही बात कर लेते हैं तो कुछ भी हमारा क्वेश्चन होता है तो एक दूसरे से रिलेटेड नहीं होते हैं, वो ऊपर नीचे दिए होते हैं, ठीक है। एक ही चैप्टर के सारे क्वेश्चन नहीं आ जाते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर भी रहने वाला है। अब इसमें कुछ भी घबराने वाली या फिर इस तरीके से टेंशन लेने वाली बात नहीं है कि पीछे जो हम करके आए हैं वो नहीं आ रहा है, उसके अलावा कुछ आ रहा है, तो उसके अलावा कुछ भी नहीं आ रहा है। आपका सिलेबस वही रहने वाला है। क्या क्या रहता है आपके सिलेबस में? English रहने वाली है आपकी, और जीए रहने वाली है आपकी, और रीजनिंग रहने वाली है, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें रहने वाली है, जैसे पहले का था वैसे ही सेम अभी है। मैथ्स का बोल रहे थे वो इंक्लूड नहीं हुआ है अभी, तो पैटर्न चेंज आपका हो चुका है, यानी कि क्वेश्चन आपको ऊपर नीचे देखने को मिलेंगे, बाकी सेम ही मिलेंगे, ठीक है। और पैटर्न चेंज का मतलब क्या है, जैसे मैं एग्जांपल दे देती हूँ, English में पढ़ते हैं हम, नरेशन पढ़ते हैं, वॉइस पढ़ते हैं और एंटोनियम सिनोनियम, तो वहाँ पर क्या है आपको से, सेम एक ही लाइन में एंटोनियम एंटोनियम या सिनोनियम सिनोनियम ऐसे क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। आपको पहला क्वेश्चन एंटोनियम का मिलेगा, फिर आपको नरेशन का मिलेगा, फिर आपको सिनोनियम का मिलेगा, इस तरीके से ऊपर नीचे करके दिए हैं, ठीक है। एक बात और कि ये पहले के टाइम में भी होता था बट इतना नोटिस नहीं किया, बट अब जो है वो पूरा शफल करके दिया जाएगा। उसके बाद स्किल, तो स्किल के लिए आपको जैसे मैंने बताया दो महीने दिए जाते हैं आपको स्किल के लिए, तो उसमें बहुत है और कहाँ से लर्निंग कर सकते हैं आप, सीख सकते हैं। अगर आपके पास आसपास कुछ ऑफलाइन या फिर कोई सेंटर नहीं है सीखने के लिए तो आप ऑनलाइन सीख सकते हैं। English का और हिंदी का दोनों के चैनल अवेलेबल हैं यूट्यूब पर, आप देख सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग सीख सकते हैं। बाकी कुछ डाउट रहता है तो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं। उसके बाद है बुक्स, तो बुक्स का आप लोगों के पास बहुत सारे ऑप्शन रहते हैं और मेन इंपॉर्टेंट जो है वो मेजर प्रॉब्लम यही रहती है कि हम बुक सिलेक्ट कैसे करेंगे। तो उसके लिए आपके पास एक अच्छा ऑप्शन ये रहता है कि अब ऐसा नहीं है कि आप सबसे पूछेंगे कौन सी बुक है बता दो, कौन सी बुक है बता दो। आप थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा के देखिए, कोई भी ऐसा इंसान नहीं होगा जिसने दस बुक एक्सप्लोर किया होगा, ठीक है। वो अपने हिसाब से बताएगा जो उसको ठीक लग रहा है, बट जो उसको ठीक लग रहा है हो सकता है वो आपको ठीक ना लगे, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको क्या करना है, ऐसे तो सजेशन तो बहुत सारे हैं, आप कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन आपको क्या करना है, अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट कोई भी ऐसी सोशल साइट,
कोई भी ऐसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ले लीजिए जहाँ से ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, वहाँ से आप लोग जाकर बुक सर्च कीजिए ssc stenographer के लिए कौन सी बुक्स हैं या फिर एसएससी के लिए कौन सी बुक्स हैं। क्योंकि एक बात और है कि एसएससी जो है अपनी English और रीजनिंग हो गया, वो सभी ऑलमोस्ट सभी एग्ज़ाम्स में सेम टू सेम रखता है, बस लेवल थोड़ा सा आगे पीछे हो जाता है, तो आप उस हिसाब से जाकर चेक कीजिए और वहाँ पर उन बुक्स की रेटिंग देखिए, उन बुक्स के रिव्यूज़ देखिए, क्या-क्या लोगों ने उसके बारे में बोला है। वहाँ पर आपको एक साथ बहुत सारे रिव्यूज़, बहुत सारे स्टार्स देखने को मिलेंगे, जिससे आप लोग समझ सकते हैं और देख सकते हैं कि हाँ ये बुक ठीक है। और उसके बाद वहाँ से मंगा भी सकते हैं, अगर सही नहीं है तो आप रिटर्न भी कर सकते हैं। बट ये एक ऑप्शन था।
इसके अलावा क्या है, यूट्यूब से भी आप क्लासेस ले सकते हैं। अगर English की बात है तो नीरू मैम हो गई, नीतू मैम हो गए, स्वाति मैम हो गए, बहुत अच्छा English क्लास लेते हैं, तो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। सभी एग्ज़ाम का कवर करवाते हैं। उसके बाद हो गया आपका रीजनिंग का हो गया, तो अगर मैं बुक्स बोलूँ तो पिनाकल एक बुक है जो कि आपको सारे सब्जेक्ट क्लियर करवाती है, तो वहाँ से आप वो भी ऑर्डर कर सकते हैं। और बलजीत ढाका सर की हो गई बुक, और उसके बाद आशीष सर हो गए, और भी यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे टीचर्स अवेलेबल हैं, ऐसे चैनल अवेलेबल हैं जो आपको बहुत अच्छी प्रिपरेशन करवा देंगे बिना कोई पैसे के। पेड कोर्स नहीं है, वैसे कोर्स में भी आपको बहुत अच्छे से तैयारी हो जाएगी, बट वो डिपेंड आप पे करता है कि आप कितनी मेहनत करते हैं। ओके, तो आई होप आपके सभी डाउट क्लियर हो गए होंगे। सो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video.